हेलो एवरीवन, आज है ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं JP Power के बारे में। देखिए छः रुपये से भी नीचे ये ट्रेड कर रहा है और इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स कल आ चुके हैं। बातचीत करेंगे कि इनके जो नंबर्स आए हैं वो कैसे हैं, अच्छे हैं, बुरे हैं, किस तरीके से इसका आउटलुक हो सकता है शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म का। वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो छः रुपये करीब ट्रेड कर रहा है JP Power का शेयर और पिछले एक महीने में अगर आप देखोगे तो तीन परसेंट की गिरावट है। देखो एक झटके में गिरा, उसके बाद अगर आप देखो तो इसी रेंज के आसपास भटक रहा है पिछले कुछ दिनों से। लेकिन एक साल का ग्राफ देखोगे तब पंद्रह परसेंट की गिरावट है। नौ रुपये के लेवल से एक बड़ा करेक्शन बना यहाँ पर और शेयर गया था पाँच रुपये पर, वापस अटेम्प्ट मारा, तेज़ी दिखाई, अब वापस करेक्शन चल रहा है। जो नतीजे आए हैं इनके क्यू वन के वो उतने अच्छे नहीं हैं, लेकिन उतने बुरे भी नहीं हैं। जहाँ तक बात करी जाए पिछले पाँच साल की, तब एक सौ एक परसेंट का ग्रोथ ज़रूर है। देखो पैनी स्टॉक था ये कोविड के दौरान, पचास पैसे पे ट्रेड कर रहा था, बड़ी रफ्तार देखी हमने यहाँ पर, दस रुपये पर गया, बीस गुना पैसा यहाँ पर बन गया था, काफ़ी बड़ा रिटर्न इसने बना कर दिया। लेकिन उसके बाद अभी देखो तो करेक्शन चल रहा है। देखो क्योंकि पावर सेक्टर ना बहुत अच्छी तेज़ी पकड़ रहे थे और अभी जब बाज़ार कंसोलिडेट हालांकि कर तो नहीं रहा है क्योंकि अभी बाज़ार ऑल टाइम हाई पे अभी भी बैठा हुआ है, लेकिन फिर भी पावर सेक्टर में कहीं ना कहीं थोड़ा सा कंसोलिडेशन देखने को मिला, चाहे वो कोई भी पावर कंपनी हो। तो यहाँ पर भी हमें देखने को मिला। जहाँ तक इनके नंबर्स अगर आप देखोगे कि आर्टिकल्स आपको ऐसे देखने को मिलेंगे कि भैया जून क्वार्टर में इनका जो नेट सेल्स है वो डाउन है, ईयर ऑन ईयर बेस पे इनका नेट प्रॉफिट डाउन है ईयर ऑन ईयर बेस पर, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पर मुझे लगता है कि ख़राब नहीं है। लेकिन हाँ, इसका मतलब ये नहीं कि फंडामेंटली कंपनी अच्छी बन गई, जी नहीं, उसका मतलब कतई ऐसा नहीं है। अगर हम इनके नतीजे की तरफ चले तो इस बार जो इनकी टोटल इनकम हुई है, ठीक है, वो तकरीबन एक हज़ार सात सौ चौदह करोड़ की है। ये जो नंबर्स आप देख रहे हो वो लाख में है, करोड़ में नहीं है। तो इसीलिए एक हज़ार सात सौ चौदह करोड़ के आसपास का इनका रेवेन्यू आया, जो कि इससे पहले के क्वार्टर में एक हज़ार तीन सौ पचासी करोड़ का था। तो पिछले क्वार्टर के मुकाबले बहुत अच्छा जंप कह सकते हो आप। लेकिन पिछले साल एक हज़ार आठ सौ तीस करोड़ का रेवेन्यू था, तो उसके मुकाबले कम आया है। तो पिछले साल के मुकाबले कंपेयर करोगे तो भैया जो नंबर्स हैं वो काफ़ी ख़राब आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन पिछले क्वार्टर से कंपेयर करोगे तो नंबर आपको काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे। सेम चीज़ अगर हम प्रॉफिट को लेकर कही जाए तो इस बार मुनाफा कमाया है एक सौ नब्बे करोड़ का, वन नाइन्टी वन करोड़ का इन्होंने प्रॉफिट कमाया है, जो पिछले साल दो सौ चालीस करोड़ का था। तो उसके मुकाबले डेफिनेटली प्रॉफिट में कटौती हुई है, जो कि नेगेटिव साइन है। लेकिन पिछले क्वार्टर में ना लॉस हुआ था इकतालीस बयालीस करोड़ का, उससे पहले भी अगर आप देखो तब भी लॉस था इनका। तो पिछले दो क्वार्टर में लगातार लॉसेस थे, अभी तीसरे क्वार्टर में इन्होंने एक सौ नब्बे करोड़ का मुनाफा कमाया ज़रूर है, जो कि अच्छी बात है, कोई बुरी बात नहीं है ये। और देखना रहेगा यहाँ पर कि आगे क्या होता है। लेकिन जो नंबर्स हैं वो उतने पहुँच, अगर पिछले साल से कंपेयर करोगे तो बहुत ज़्यादा ख़राब नज़र आएंगे, पिछले क्वार्टर से कंपेयर करोगे तो आपको अच्छा लगेगा। लेकिन जनरली मैं प्रीफर करता हूँ पिछले साल से कंपेयर करना, क्योंकि देखो पावर कंपनियां जो होती है ना, उनके जो रेवेन्यूज़ होते हैं, उनके जो प्रॉफिट्स होते हैं, वो जनरली हमें जून क्वार्टर में ज़्यादा नज़र आते हैं, क्योंकि तब ना कंजम्पशन बढ़ जाता है। तो वो नंबर्स मेरे हिसाब से एक सही एग्जैक्ट नंबर होगा, उससे मैं कंपेयर करूँ तो ख़राब है, लेकिन फिर भी मैं मान के चल रहा हूँ कि कोई उतना बड़ा करेक्शन मैं यहाँ पर एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी अच्छे जाके खरीदारी कर लो, जी नहीं। अगर बात करी जाए कंपनी की तो वॉल्यूम्स भी इनके अच्छे हैं, एक करोड़ से भी ज़्यादा की क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं JP Power में। और जहां तक बात करें तो according to money control user बेचने की सलाह कोई नहीं दे रहे, मैं भी अभी नहीं दूंगा। मुझे लगता है कि यहाँ से अगर थोड़ा सा और ऊपर की तरफ जाता है ये, तब जाके बेचने के मौके बनेंगे यहाँ पर, लेकिन खरीदारी के मौके नहीं बन रहे, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात करने जाए इनके नंबर्स अगर आप देखोगे तो आप खुद देख सकते हो कि पहले डिक्लाइन आया था, ये क्वार्टर ऑन क्वार्टर नंबर है। 1820 करोड़ का रेवेन्यू था, घटा, बाद में और घटा 1200 करोड़ पर आया, फिर दो पिछले दो क्वार्टर में बढ़ रहा है। आप देखो बढ़ रहा है। अगर हम प्रॉफिट की भी बात करेंगे तब हालांकि लास्ट दो क्वार्टर ख़राब रहे थे इनके लिए, दिसंबर और मार्च 217 करोड़ का लॉस हुआ था, उससे पहले उसके बाद मार्च में 43 करोड़ का लॉस हुआ। इस बार 190 करोड़ का प्रॉफिट हुआ ज़रूर है, लेकिन पिछले साल ये प्रॉफिट 240 करोड़ के आसपास का हुआ कर रहा, मतलब हुआ था यहाँ पर, तो उसके मुकाबले कम है। लेकिन फिर मैं उम्मीद करूंगा कि देखो यार एनुअली जो है परफॉर्मेंस इनके बेहतर होते नजर आए। हालांकि रेवेन्यू में लगातार तेज़ी है ज़रूर, और ज़्यादा बढ़ेंगे तो अच्छी बात होगी। और प्रॉफिट वाइज भी अगर आप देखोगे तो कुछ खास अच्छे प्रॉफिट्स यहाँ पर नहीं देखने को मिल रहे हैं। शुरुआती इस क्वार्टर की शुरुआत अच्छी हुई है 190 करोड़ के प्रॉफिट के साथ, लेकिन पिछले साल भी शुरुआत तो 240 करोड़ के प्रॉफिट के साथ हुई थी, उसके बाद के नंबर्स अच्छे नहीं थे। तो देखना हो रहेगा कि ये जून का नंबर्स जो है चलो वो ठीक ठाक है, लेकिन उसके बाद के नंबर्स कैसे आते हैं उसके ऊपर बहुत कुछ यहाँ पर डिपेंड करेगा। JP Power की तरफ अगर हम बात करने जाएँ तो कंपनी की तरफ सबसे पहले शेयर होल्डिंग की तरफ अगर हम चलें तो प्रमोटर के पास 24% की होल्डिंग है और प्रमोटर की बहुत बड़ी होल्डिंग गिरवी है, यहाँ पर 19.01% गिरवी है। म्यूचुअल फंड ने कुछ भी नहीं खरीदा है, डोमेस्टिक बड़ी क्वांटिटी में है, 22.33% की क्वांटिटी डोमेस्टिक के पास है और एफ आई के पास पहले 4.96% की होल्डिंग थी, अभी घट के 4.70 पर आए। रिटेल और अदर की मिलाकर बनती है 48.97%, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर्स 19.23% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं। देखिए ओवरऑल मैं कहूँगा JP Power को लेकर कि यार देखो मैं उतना ज़्यादा बुलिश नहीं हूँ इस कंपनी के ऊपर, और मैंने कई बार इसके ऊपर videos बनाए हैं जहाँ पर मैंने कहा है जब इसने पाँच रुपये छः रुपये के लेवल क्रॉस किए, मैंने कहा कि देखो यार यहाँ से प्रॉफिट टेकिंग के मौके बनेंगे ना कि एंट्री के। मान लीजिए कि यहाँ से तेज़ी बनती है, सात रुपये की रेंज में जाता है, तो कहीं ना कहीं वो लेवल होता है कि एग्जिट करने का, ना कि एंट्री करने का। और लोग यही गलती करते हैं कि जब एग्जिट करना होता है तब एंट्री करने लग जाते हैं, ये सोचे कि अब तो किस्मत पलट जाएगी।
तो अगेन मुझे लगता नहीं है कि उतना बड़ा पोटेंशियल है यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिहाज से, और इसीलिए मैं इसको अभी के लिए अवॉइड करना पसंद करूँगा। अगर आपके पास है तो रखे रहो, अगर तेज़ी आती है सात आठ रुपये का लेवल अगर आपको देखने को मिल जाता है फ्यूचर में, तो वो एक लेवल होगा एग्जिट करने का, ना कि एंट्री करने का। और फ्रेश बाइंग मेरे हिसाब से अभी मैं उतना ज़्यादा यहाँ पर पसंद नहीं करूँगा। मुझे लगता है कि करेक्शन यहाँ पर बनना चाहिए और जब बनेगा तब शायद रिस्क लेने के फैक्टर से बन सकता है। हालांकि जो रिटेल इन्वेस्टर्स है उनके लिए तो एक ही चीज़ है, मत पड़ो यहाँ पर, ठीक है। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और JP Power के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.